नमस्कार दोस्तों आज एक बार फिर आलोकन अकेडमी के ओनलाइन प्रेटफर्म पर आप सब का अर्दिक स्वागत है और आज फिर हम एक करेंट रफेहर्स के नए इस्यू के साथ आपके सामने आये हैं जैसा कि आपके जो फीडवेक्स हमें जो मिल रहे हैं फीडवेक्स के आदार पर हम उसी के अनुरूप तबदीली करते रहें उसमें थोड़ा बहुत संसोदन और परिवर्तन करते रहें आज हम जो है आज के इस एपिशोड में तीन तरह के सामगरी के साथ आये हैं जिसमें पहला वन लाइनर क्यूशंस को हमने सामिल किया हैं दूसरे में विकल पात्मा के वस्तुनिस्ट प्रस्न है और तीसरे में जो है शोट क्यूस्चन से जो की आरेस मेंस की एक्जाम्स में और आईएस मेंस की एक्जाम्स के लिए उप्योगी रहेंगे जैसा कि आप सब जानते हैं कि करेंट अफेस में पिछले दो-तीन दिन में काफी कुछ गटित हुआ है और उसी को लेकर के आज हम फिर उस पर चचा करने के लिए आपके समक्ष है सबसे पहले हम बात करेंगे तर्यान में ओसकर आवार्ज के बारे में आप जानते हैं ओसकर आवार्ज जो है दुनिया में जो है सबसे प्रतिश्टिस आवार्ज में से एक है और ये जो है फिल्मों के संबन में दिये जाते हैं तो आपको ये ध्यान रखना है कि कभी-कभी एक्जाम्स में इस तरह की कुस्चन भी पूछे जा सकते हैं कि उसका रवार्ड किस से संबन दीता है तो आप उसको ध्यान में रखेंगे कि उसका रवार्ड से फिल्मों से संबन दीता है जो फिल्मों की पटकता, फिल्मों की कहानी, फिल्मों के डायरेक्शन, फिल्मों के फोटोग्राफी, बेस्ट अवा, एक्टरेस, बेस्ट हिरोज, इन सब के बारे में दिये जाते हैं। तो तर्यान में में ओसकर आवार्ड के बारे में हम आपको कहना चाते हैं कि ये एंथनी होपकिन्स और फ्रांसिस मेक्डॉर्मन्ड फिल्म दा फादर के लिए वेस्ट एक्टर और नामा लेंड के लिए वेस्ट आवार्ड से सम्मानित किया गया है। दूसरा इसमें जो है बेस्ट फीचर फिल्म आवार्ड की के टेगरी को रखा गया है। युद्धभ्यास के बारे में और ये जो युद्धभ्यास है ये मेगा वार्ड गेम 19 वा संस्करन नाम इसको दिए गया है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो भारत और फ्रांस के बीच में जो तीन दिवस ये युद्ध अभ्यास चल रहा है उसमें जो है उसको क्या नाम दिया गया है तो ये जो है मेगा वार गेम इसको नाम दिया गया है ये ध्यान देने की बात है और ये जो है ये इसका जो है उनीस वस युद्ध भ्यास में भारत फ्रांस के बीच में चोथा जो वन लाइना जो अप्रस्ण है वो यूनिसेफ से जुड़ा हुआ है और जैसा कि आप जानते हैं कि भारत में कोरोना की जो वयावेता जो चल रही है को कोरोना का जो प्रकोब चल रहा है उसके संबन्द मे यूनिसेफ ने भारत की प्रतिरोधक संता बचों में बढ़ाने के लिए टीका करन के संदेश को व्यावेता किस्तार पर फहलाने के लिए अब नेत्री और पूरू मिस इंडिया मान से खुलर को ब्रैंड एम मेसेटर के रूप में चुना है जो की बच्चों के बीच में को जागरुकता फैलाने और कोरोना के संबन्द में जो एतियातन जो कदम उठाने है उसके बारे में वो बच्चों को जागरु करेगी तो यह जो है यह यूनिसेफ की तरफ से जो है मान से खुलर जो है यह ब्रैंड एम मेसेटर इनको बनाया गया है और यह जो है पूरू मिस भारति रिजर बेंक से आरबियाई से जुड़ा हुआ है और आकडो और अन की जानकारी के रख रखाओ के नियमों के उलंगन को लेकर आरबियाई ने भारति रिजर बेंक और इंडिया ने अमरीका के दो बेंकों को पृतिबंदित किया है इनमें पहला जो बेंक है वो अम दान देने की बात है कि RBI ने भारते रिजर बेंक ने अमरीका के दो बेंकों पहला अमरीकन एक्सपेस बेंकिंग और दूसरा डाइनस क्लब इंटरनेशनल को जो है प्रतिबंदित किया है जो नहीं ग्राव को जोडने पर यह प्रतिबंद रहेगा यह जो है RBI की आगे की जो गाइड लाइन है उसके बिना या बिना RBI की निर्देशों के यह अपने ग्राकों को भारत में नहीं बड़ा पाएंगे और अपनी जो है बेंकिंग को उसी केटेगरी में प्रतिबंदित रखेंगे तो आज के हमने जो है पांच प्रिस्नों के बारे में बा तो इसमें जो बेस्ट एक्ट्रेस है वो एंथनी ओपकिन्स है और बेस्ट जो फिल्म है वो नेमाड लेंड है दूसरा जो है भारत और फ्रांस के नो सेनाओं के बीच में अरब साकर में तीन दिवस्य यह दिव्यास चल रहा है जिसको मेगा वार गेम नाम दिया गया है य इसे अगला जो प्रस्ण है उसमें यूनिसेफ ने भारत में बच्चों की प्रतिरोधिक सम्ता को बढ़ाने वाले टीका करने के संदेश को व्यापकिस्तर पर फेलाने के लिए अबनेत्री और पूर्मिस इंडिया मांसी छिलर को जो है ब्रांडे में सेटर चुना है पाच अब हम वस्तुनिस प्रस्णों पर चर्चा करेंगे जैसा कि एक्जाम्स में पूछा जाता है वह विकल्पात्मक प्रस्ण है वो यह सारे के सारे जो प्रस्ण है वो सब इंस्पेक्टर के लिए रीट के लिए या आप कहें कॉलेज लेक्चर्स के लिए यह सारी जो आर्प उसके लिए ये सवाल बहुत जरूरी है और इनमें पहला जो सवाल है वही उसी से संबन दीत है जिसको हम थोड़ा डिटेल में लेकर के आये हैं कि नो सेनाओं के बीच में अरब सागर में तीन दिवस्य युद्धव्यास की सुरुवात की देशों के बीच में हुई है तो व कि मोजूद्गी से उत्पन चिंता की प्रिस्टमूमी में हो रहा है बयान के मुताबिक युद्ध्य अभ्यास के दोरान विविन तरह की समूद्री अभ्यान का अभ्यास किया जाएगा इसका उद्देश नो से नाओं में समन्वे करना और रणन दितिक सेत्र में सही कारव के लिए चीन को संदेश देने के लिए भारत ने फ्रांस के साथ ये संगत अभ्यास किया है जिसमें ये मेसेज देने की कोशिश की जा रही है ये संदेश दिया जा रहा है कि अगर जुरुत पड़ी तो फ्रांस भारत के साथ आ करके युद्ध संयुक्त रूप से उसका गज है वो अभी कोराना की चपेट में आने से उनका निदन हुआ है तो ये कौन है जो कि इंदुस्तानी सास्त्रे संगीश से जुड़े हुए है और कोरोना की चपेट में आने से उनकी मृत्य हुई है तो इनका पहला ओप्षन है राहुल सस्देवा दूसरा है मोहन पंडित तीसरा है राजन मिस्त्रा, चोथा है अनेल मिस्त्रा तो इसमें सही जो उत्तर है वो है राजन मिस्त्रा और राजन मिस्त्रा जी को जो है पदमभू सन से सम्बानित किया गया है और ये 25 अबरेल 2021 को इनका निदन हुआ है वे 70 साल के थे बनारस राजगराने से संबन रखने वाले राजन मिश्रा भारत के प्रसिद्ध सास्त्रिय गायक थे भारत सरकार ने उन्हें 2007 में कला के सेत्र में पदम भूबसन से संबानित किया गया था उन्होंने 1978 में स्रिलंका में अपना पहला संगीत कारिक्रम प्रस्तूत किया था तो इस से जुड़े हुए चार सवाल आपके सामने है पहला सवाल है कि भारते सास्त्र संगीत के कौन से दिगज का कोरोना की वज़े से देया नाम है राजन मिस्त्रा एक दूसरा इनसे जुड़ा हुए सवाल निदनिन का कब हुआ है 25 अपरेल को तीसरा जो है इनसे जुड़ा है कि ये कौन से घराने से संबन दित है तो इनका घराना है बनारस चोथा जो है इन्हें कब पदम विबुशन संबन दिया गया तो वो 2007 में और इन्होंने पहला प्रोग्राम का प्रस्तूत किया ये 1978 में सिरिलंका में तो इन्हें राजन मिस्त्राजी से जुड़े हुए चार सवाल है पहला है कि ये इंदुस्तानी सास्तर संगीत के दिगज जाते हैं जिनका सतर साल की उमर में द्यानत हुआ कोरोना के वज़े से इनका द्यानत हुआ इनका जो द्यानत है वो 25 अप्रेल 2021 को हुआ ये किस घराने से संबन दीत है ये बनारस घराने से संबन दीत है इनको पदम विबुशन कब दिया गया 2007 में दिया गया, इन्होंने पहला कारेक्रम कहां पर प्रस्तूत किया, सिरलंका में प्रस्तूत किया, कप प्रस्तूत किया, 1978 में प्रस्तूत किया तीसरे सवाल जो हम आपके सामने लेकर क्या है है उसमें आप देखेंगे कि पाकिस्तान की एक T20 क्रिकेटर है जिन्होंने विराट कोली के 2000 सबसे तेज 2000 रन बनाने का जो रिकोर्ड है वो तोड़ा है तो उस खिलाडी का नाम क्या है तो पहला ओप्सन है फकर जमान दूसरा है सर्फराज हमत तीसरा है मुहमद रिजवान चोथा है बाबराजम तो इसका जो सही जवाब है वो है बाबराजम बाबराजम ने विराट कोली का सबसे तेज 2000 रन बनाने का T20 में 2000 रन बनाने के रिकोर्ड को तोड़ा है हाली में और उनका नाम है बाबर आजम बाबर आजम ने T20 क्रिकेट में 2000 रन पूरे कर लिये हैं और वो क्रिकेट के सबसे छोटे प्रारूप मतलब 2020 प्रारूप में इंटरनेशनल लेवल पर सबसे कम पारियों में ये कमाल करने वाले दुनिया के पहले खिलाडी बन गए हैं बाबर आज चपन पारियों में किया था अब बाबर आजम विराट कोली को पीछे छोड़ कर पहले नमबर बार आ गए तो ये जो इससे जुड़ेवे चार सवाल है पहला सवाल है कि 2000 सबसे तेज 2000 रनों का जो रिकोर्ड किसके नाम है बाबर आजम के नाम बाबर आजम किस देश के खिलाडी है पाकिस्तान के किसका रिकोर्ड तो अड़ा है कोहली का विराट कोली का विराट कोली का के है भारत के और कितनी पारियों में रिकोर्ड तो अड़ा है 52 पारियों में विराट कोली का कितना रिकोर्ड था 56 पारियों का तो ये जो है इससे जुड़े हुए 6 सवाल आपके सामने बनते हैं जो कि आपको ध्यान में रखना चाहिए अगला हमारा जो सवाल है वो बोधिक संप्रदा दिवस से संबंदित है निम्न में से किस दिन बोधिक संप्रदा दिवस मनाया जाता है और इसका जो ओप्सन है पहला 26 अप्रेल दूसरा 15 जनवरी तीसरा 12 अप्रेल और चोथा है 20 महीं तो इसका सई जो उत्तर है वो है 26 अप्रेल तो विश्व बोधिक संप्रदा दिवस कम मनाया जाता है 26 अप्रेल प्रतेक वर 26 अप्रेल को विश्व भर में विश्व बोधिक संप्रदा दिवस World Intellectual Property Day मनाया जाता है विश्व बोदिक संपता दिवस, नवाचार और रचनात्मक ताको बढ़ावा देने में बोदिक संपता अधिकारों और पेटेंट, टेडमार्क, ओद्योगेक डिजाइन, कॉपी राइट की भूमिका के बारे में जागरुपता फेलाने के लिए मनाया जाता है नेक्स जो सवाल है पांचवा वो स्टार्टप से ले करके हैं आप जानते हैं युवाओ में स्टार्टप का एक नईया क्रेज चल रहा है इसी को देखते हुए हमने इसको सामिल किया है भारत में तकनिक आधारीत स्टार्टपों को बढ़ावा देने के लिए किस देश के है रोश, चो था है जापान तो इसमें सही उत्तर है पहला दूसरा सिंगपूर भारत ने सिंगपूर के साथ तकनिकी स्टारटप स्को स्टार्ट करने के लिए एक गर्जोड किया है और वह जो है भारत के तकनिकी आधारीत स्टार्टप को बढ़ावा देने के लिए जोड़ किया है इस कवायवद का मकसद सिंगापूर इंडियन चेम्बर आफ कॉमर्स एंड इंडिस्ट्री सिक्की की समताओं का लाब उठाने के लिए स्टार्ट अप को प्रोचसाइद करना है एक सही युक्त बयान के मुताबिक दोनों संस्तान युवा स्वधेशी प्रति कैसे उस सवाल है वो राष्टी अंतराष्टी विमानों पर प्रतिबंद से समंदित है किस देश ने भारत से आने वाले सबी राष्टी अंतराष्टी विमानों पर प्रतिबंद लगा दिया है और ये कोरोना की बज़े से प्रतिबंद लगाया है पहला है नेपाल, दूसरा है पाकिस्तान, तीसरा है बंगलादेश और चोथा है युएई युएई ने जो है भारत के साथ सारी जो उडाने हैं वो अगले आदेश तक जो है इस्तगित कर दिया है संयुक्त अमर अमिरात ने कोरोना वायरस की खराब इस्तती को देखते हुए 25 अप्रेल 2021 से 10 दिनों के लिए भारत से यातरा पर पृतिबंद लगा दिया है भारत में कोरोना वायरस संकर्मन के मामले में बेहतासा वर्दी को देखते हुए यूए से पहले भी कई देशों ने भारत से यातरा पर पृतिबंद लगा दिया है इसमें आप आपको हमने पिछले उसमें एपिशोड में बताया था कि दो जो देशों के जो राष्टा दक्स है वो भी अपना दोरा केंशल कर चुके है एक ब्रिटेन के हैं और दूसरी और ऊस्टी लेकर है तो सात्वा जो सवाल है सात्वा सवाल के दूप में हम विष्व मलेरिया दिवस से संभन देशा का devrait कर क्या है विष्व मलेरिया दिवस्व कर दूसरा है 21 अपरेल तीसरा है 12 माई और चोथा है 15 जुलाई तो इसका जो सही उत्तर है वो है 25 अप्रेल 25 अप्रेल को विश्व मलेरिया दिवस प्रतिवस 25 अप्रेल को संपून विश्व में विश्व मलेरिया दिवस के रूप में मनाया जाता है विश्व मलेरिया दिवस की थीम रीचिंग ता जीरो मलेरिया तारगेट है पहली बार विश्व मलेरिया दिवस 25 अप्रेल 2008 को मनाया गया था यूनिसेप के दुआरा इस दिन को मनाने के शुरुवात की गई थी इसको मनाने के पीछे ये कारणे की हर साल पूरे विश्में इस रोग से कई लोग जान गवां देते हैं लेकिन इसके पृति आज भी जाग रुपता नहीं है तो ये जो है इससे जुड़े हुए चार सवाल और आपके सामने इस रूप में आते हैं कम मनाया जाता है 25 अपरेल को दूसरा इसका जो थीम क्या है वो है रीचिन दा जीरो मलेरिया टार्गेट किसके दुआरा मनाया जाता है यूनिसेफ के दुआरा इस दिन इसके पीछे के कारण क्या है कि हर साल जो है मलेरिया से जान कवा देते हैं उसमें जाग रुपता फिलाने के लिए तो यह चार है 25 अप्रेल को फिस मलेरिया दिवस मनाया जाता है इसका जो है तीम जो है रीचिंग दा जीरो मलेरिया टार्गेट है यूनिसेफ के दुआरा इसकी शुरुआत की गई कब शुरुआत की गई 2008 में की गई और इसका जो देश क्या है वो मलेरिया के पुर्ती लोगों में जाग रुपता फिलाना है नेक्स जो सवाल है वो किस देश में परियटन मंत्रा लेने हाली में अपने बसे हवे दुआपों पर भारती परियटों को रुपने पर रोग लगा दी है इसमें पहला है माल्दीब दूसरा है स्रिलंका तीसरा है जापान चोथा है रूस और इसका सही उतर है माल्दीब माल्दीब ने जो है भारतीयों के रुकने पर रोग लगा दिया मालदी परियाटन मंत्राले ने अपने बसे वे दिविपो पर भारतिय परियाटन को कि रुकने पर रोग लगा दिये मंत्राले ने कहा कि परियाटन को कम से कम असुजदा के साथ सबसे सुरक्षित बनाने के लिए हमारे प्रियास में सहयो करने के लिए हम आ से आग रहे हैं कि आप कोविड की गाइड लाइन का फोलो करें आप मास्क लगा करके रहें खुद भी बचें अपने परिजनों को भी बचाएं और अपने आसपडोस को भी सुरक्षित रखें अब हम तीसरी जो केटेगरी के प्रस्न है उसमें हम बात करेंगे जो सोट कुस्ण्स हैं जो कि मैंने आपको बताया है कि जो आरे एस और आ ऐस मुख परिक्षखाओं में जो हैं जोट कुछे जातें उनके बारे में आपके लिए कुछ सवाल हम लेकर क्या है पहला सवाल है CSIR द्वारा किये गए सीरो सर्वे के अनुसार मार्च में कोरोना वाइरस के प्रिकोब की पुन्द्रावर्ती की कमी के कारण क्या है तो इसमें इसकी एंटी बोडि जो हो है उसको उसका कमी का कारण माना गया है Council for Scientific and Industrial Research CSIR द्वारा किये गए सीरो सर्वे कौन सा सर्वे सीरो सर्वे सीरो सर्वे सीरम से जुड़ा हुआ है मार्च 20 में सीरो पोजिटिव लोगों के सार्थक अन्टी बोडि की कमी कोरोना वाइरस के कारण हो सकती है CSIR ने 17 राजियों में 10 केंदर सासित प्रदेशों के 10,427 लोगों पर सीरो सर्वेक्षन किया इसमें 69 सीरो सकारात्म का 10.14 प्रतिशत थी तो यह जो है इसको अगर इसको हम अब्जेक्टिव कुश्टिव कुश्टिशन में लेते हैं तो इसमें 3 कुश्टिशन मनते हैं CSIR का फुल फॉर्म क्या है तो काउंसिल फॉर साइन्टिफिक एंड इंडेस्टियर रिष्टर्स CSI का फुल फॉर्म है दूसरा यह जो है किस के आधार पर वो किया गया है तो इसको हम उन्होंने सीरो सर्वे का नाम दिया है और सीरो जो है सीरम से चुड़ा हुआ टेक्निकल सब्द है सीरो पोजिटिव लोगों पर एंटी बोडी की कमी कोरोना वाइरस के प्रकोप का कारण हो सकती है इसलिए CSIR ने 17 राज्यों कितने राज्यों 17 राज्यों और 10 केंद्र सासित प्रदेशों में ये सर्वे किया कितने लोगों को उन्होंने सेंपलिंग की 10,427 की सेंपलिंग की और इसकी जो है सीरो सकारात्मक्ता की जो का प्रतिशत है वो 10.14 है 10.14 है दूसरा जो प्रस्ण है वो उस चिकित से अपकरण का नाम क्या है जो परिवेशी वाईयू एबियंट एयर से ओक्सीजन को केंद्रित करता है इसका नाम है ओक्सीजन कॉन्स्टेंटर ओक्सीजन कॉन्स्टेंटर ट्रेटर चोरी एक oxygen concentrator एक चिक से अपकरन है जो परिवेशी वायू से oxygen को केंद्रित करता है COVID मावारी के दोरान रोगियों के इलाज के लिए इसकी अत्यधिक आवसकता होती है oxygen concentrator वायू मंडली हवा का अपयोग करता है जिसमें 78% nitrogen और 21% oxygen होती है यह इस हवा को एक छलनी के माध्यम से चानता है nitrogen को वापस हवा में छोड़ता है और सेश oxygen पर काम करता है यह जो oxygen जो हम liquid oxygen की बात कर रहे हैं जो पूरे देश में जिसकी किल्ला चल रही है जिसकी कमी चल रही है वो जो है वो उसकी एक process को बताया गया है कि कैसे oxygen concentrator जो है वो nitrogen को अलग करके और oxygen को जो है उसमें अलग करके उसको liquid form में तबदिल करता है परिवर्थित करता है और वो cylinder में भर करके फिर वो चिकित से और दूसरे उसमें उपयोग में आती है तीसरा जो सवाल है किस सस्त्र बल ने लद्दाख ignited mind नामक उतकरस्ता केंद्रे और कल्यान केंद्र को लौंच किया है यह इसका उत्तर है भारतिय सेना और इसकी जो detail है वो है भारतिय सेना ने project लद्दाख ignited minds एक उतकरस्ता और कल्यान का केंद्र सुरू किया है इसका उद्देश लद्दाखी चात्रों के लिए बहतर सिक्ष्या आउसर पुरदान करना है इसके लिए fire and fury core इंदुस्तान petroleum corporation लिमिटेड SCL और कानपुरिष्टित NGO national integrity and education development organization के साथ चात्रों को पुरिष्टिक्षन सुरुदाप्रदान करने का उद्देश रखा है चोथा इसका सवाल है वो है विश्व पृतिरक्षन सब्ता world immunization week की theme क्या है world immunization 2021 की theme क्या है vaccines bring us closure vaccines bring us closure 2021 के world immunization week की theme है विश्व पृतिरक्षन सब्ता अप्रेल के अंतिम सब्ता में हर साल मनाया जाता है इसका उद्देश सभी लोगों को बिमारी से बचाने के लिए टीकों के उप्यों को बढ़ावा देना है गूगल ने विश्व पृतिरक्षन सब्ता 2021 की शुरुआत पर स्वास्त कार्यकरताओं को धन्यवा देने के लिए एक डूगल भी बनाया था नेक्स्ट जो सवाल है वो जलवायू परिवर्तन से जुड़ा हुआ है और इसमें आप देखेंगे के विश्व का सबसे सक्तिसाली जलवायू परिवर्तन पूरवानमान सुपर कम्पूटर किस देश ने बनाया है इसका नाम है ब्रिटेन ब्रिटेन ने विश्व का सबसे सक्तिसालिय जलवायू परिवर्तन पूरवानमान सुपरकंप्यूटर बनाया है और इसकी जो डिटेल है वो है मोसम और जलवायू परिवर्तन के पूरवानमान के लिए दुनिया के सबसे सक्तिसाली सुपरकंपूटर के निर्मान के लिए माइक्रोसोफ्ट और मैट ओफिस यूके ने हाथ मिलाया है यह सुपरकंपूटर 2022 में चालू होने की संभावना है विसम मोसंपर सटिक चेतावनी प्रदान करेगा और देश में अत्यदिक तूफान, बाड और बर्फ के प्रबाव से बचाने में मदद करेगा यह जो सक्तिसाली जलवायू पूर्वान वान के लिए जो सुपरकंपूटर है उसको बिटेन के मैट ओफिस और माइक्रोसोफ ने मिलकर के बनाने की वो सुरुवात किये और यह 2022 तक बनेगा 2022 में चालू होने की संभावना है और यह मोसंपर सटिक जो पूर्वान वान है उससे संभन दिता है जो की तूफान, बाड और अत्यदिक बरफ के बारे में मोसं के पूर्वान वान को अंकित करेगा छटा जो प्रस्न है वो है किस देश ने इंटरनेशनल क्लाइमेट फिनेंस प्लान की गोशना किये ताकि विकासिल देशों के लिए जलवायू वित को दोगना किया जा सके यह अमरीका है, अमरीका ने जो है इंटरनेशनल क्लाइमेट फिनेंस प्लान की गोशना किये और यह विकासिल देशों में जलवायू वित को दोगना करने के लिए उपियोग में आएगा हाले में अमरीका के राश्टपती जो वाइडन ने US International Climate Finance Plan का अनावरन किया है जो वाइडन ने गोशना किया है कि अमरीका Green House Gage उत्सरजन को कम करने में गरीब देशों की मदद करने के लिए सारवजिन जलवायू वित्य को दोगुना करेगा और 2005 के इस्तर पर 50% 52% उस सरजन में कटोती के लिए एक नए लक्स के साथ नई जलवायू वित्य योजना जारी की गई है नेक्स जो सवाल आपके लिए हम ले करके आए हैं उसमें किस वित्तिय सेवा कंपनी ने बी ओ भी फाइनेंस के साथ कौन क्यूर QR कोड एमडेड क्रेडिट कार्ड लॉंच किया है ये इसका उत्तर है मास्टर कार्ड बेंक ओफ बड़ोदा की क्रेडिट कार्ड साखा बी ओवी फाइनेंसियल और मास्टर कार्ड ने संयुक्त रूप से लगू व्यवसाय आदारित QR कोड एमडेड क्रेडिट कार्ड लॉंच किया है इसे कौन QR नाम दिया गया है ये कार्ड धार को MSC को अपने कार्ड का उपयोग करके केसले बुक्तान शुकार करने में सक्षम बनाता है छोटे ववसाय इस QR का उपयोग भुक्तान करने के साथ सास्ती और सरल प्रक्रिया से बुक्तान प्राप्त करने के लिए भी कर सकते हैं ये बेंक को बड़ोदा और मास्टर कार्ड का संयूक्त उद्यम है चटा नेक्स जो सवाल आठवा सवाल जो हम आपके सामने लाएं माउन्ट अन्यपूर्णा से जुड़ा हुआ है ये किस देश में है तो ये नेपाल में है और ये क्यों क्यों चर्चित हुआ है ये हमने आपको पिछली करेंट अफेर्स की क्लास में इसके बारे में बता चुके है हिमाले में अन्यपूर्णा परवत संकला उत्तर मद नेपाल में इस्तित है ये दुनिया की दस्वी सबसे उची चोटी है जिसमें आठजार मिटर से अधिक उची चोटी शामिल है हाली में महरास्ट के सतारा की प्रियेंका मोहिते माउंट अन्यपूर्णा पर चड़ाय करने वाली पहली बार के महिला बनी है जो हमने आपको पिछले एपिशोन में बताया था ये जो है आप हिमाले की अन्यपूर्णा प्रवत संकला में इसका आता है सतारा की रहने वाली प्रियेंका मोहिते ने माउंट अन्यपूर्णा पर चड़ाय करने किये और ये भारत की पहली महिला बनी है नेक्स्ट प्रस्ण में हमने आपके लिए सामिल किया है परित्यक्त बच्चों के पुनरवास के लिए राज केंद्र सांसित प्रुदेश ने हरीहर निती शुरू किया है किस राज ने हरीहर निती शुरू किया है इसका उत्तर है हरियाना हरियाना मंत्री मंडल ने हरीहर Homeless, Abundant and Surrendered Children Rehabilitation Initiative हरियाना पोलिशी को मंजूरी दिये इस निती के तहित पांच वर्षे कम उम्र के परित्यक्त मिंच जो अनाथ बच्चे हैं या जो अपने माबाब के द्वारा त्याग दे गए 25 वर्ष या विवा तक सिक्ष्या, रोजगार और वित्य साहता के लाब के लिए पात्र होंगे और आज का जो है अन्तिम सवाल जो है आपके लिए हम लेकर करके आएं मानव अंगों के छोटे मोडल को क्या नाम दिया गया है जिसमें कई प्रकार की कोशिकाय होती है जो मानव शरीर के समान विवार करती है इसको बोलते हैं टिशू चिप्स टिश्यू चिप्स मानव अंगों के छोटे मोडल होते हैं जिन में कई कोशिकाया के प्रकार होते हैं जो मानव शरीर के समान विभार करती है हाली में चार अंतरिक्स यात्रियों को वानिजिक अंतरिक्स कारेकरम के तेह नासा और स्पेस एक्स के बीच सयोग के इससे के रूप में अंतराश्टी अंतरिक्स स्टेशन आई एसस के लिए लौंच किया गया है इस दोरान उनका ध्यान अंतरिक्स अध्यान में टिशू चिप्स में अध्यान की एक स्रंखला को पूरा करना है तो ये आज के करेंट अफेस के सवाल है जो आपके समक्षम लेकर के आए हैं अगली कड़ी में हमें पुने फिर नए सवालों के साथ आपके साथ आएंगे आपने हमें समय दिया उसके लिए धन्यवाद और आपसे आग रहे हैं कि आप अपने फीड़बेक निरंतर रूप से देते रहे हैं ताकि उसी रूप में हम अपने कारिकरम को आप तक ला सके धन्यवाद